पेठा। नाम सुन के ऐसा लगता है इसकी सब्ज़ी कितनी अजीब सी होगी ना, लेकिन सच में जब बनती है ना तो बहुत टेस्टी बनती है। इसका जो सबसे बड़ा टफ वाला काम जो होता है ना, वो होता है इसका कटिंग करना। कटिंग करने के बाद जब इसका छिलका उतारते हैं ना तो इतना हार्ड होता है ना कि हाथ दुखने लग जाते हैं, लेकिन छिलका उतरता नहीं है जल्दी से। तो मैंने एक तरीका अपनाया कि मैं पहले इसको छोटे छोटे टुकड़ों में कट करती हूँ और फिर इस तरीके से मैं इसका छिलका उतारती हूँ। इसके बीज हम अलग कर लेंगे और छिलका हम अलग कर लेंगे। इसका छिलका काफ़ी मोटा होता है तो आपको मोटा मोटा ही छिलका उतारना इसका पड़ेगा। तो ये देखिए कितने अब आराम से छिलका उतर रहा है। अदरवाइज़ मैंने ना एक बार पहले कट किया ना तो ये मुझसे कट ही नहीं हुआ। फिर सासू माँ ने बताया तरीका कि इसको इस तरीके से कट करते हैं। अब मैंने इसके कर लिए छोटे छोटे से टुकड़े। ये देखिए ये बन के टुकड़े तैयार हैं। अब इसमें अगर हम कच्चा आम नहीं डालेंगे ना तो कभी भी पेठे की सब्ज़ी टेस्टी बनेगी नहीं। आप चाहे अमचूर डालो या कुछ और डालो, इससे कोई फ़ायदा नहीं होगा अगर जब तक आप कच्चा आम नहीं डालोगे। तो यहाँ पे एक कच्चा आम मैंने लिया है, छिलका उतार लिया और अब इसको टुकड़ों में हम कर लेते हैं कट। छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके एक कटोरी में डाल के रख देते हैं। जैसे जैसे मेरी सासू माँ ने कहा, मैंने वैसे वैसे सारी चीज़ें तैयार कर दी। मम्मी को लग रही थी भूख और फिर मम्मी ने सोचा चलो चावल का कुछ बनाया जाए। तो यहाँ पे मम्मी ने जो चावल थे उनका जीरा राइस, यानी जीरा राइस वाले चावल बना रही है, हल्का सा छोक लगा के। अब मम्मी ने बताया कि अब प्याज काटनी ज़रूरी है, प्याज की क्वांटिटी मुझे थोड़ी ज़्यादा रखनी है। जैसे हम नॉर्मल सब्जी में एक प्याज डालते हैं तो इसमें कम से कम चार प्याज डलेंगे और प्याज भी लंबी लंबी कट करके उसी के अंदर मिक्स कर दिए। अब सासू माँ आ गई है अब सब्जी बनाने। तेल गरम किया और इसमें मेथी का छोक लगाया और उसके बाद सीधा ही डाल देंगे पेठा और प्याज एक साथ। है ना, कितना सिंपल बनाना इस सब्जी को, बहुत आसानी से बनती है। लेकिन जो सबसे मेन बात जो होती है वो ये होती है कि आपको टाइमिंग का ध्यान रखना है, क्वांटिटी का ध्यान रखना है। अब जैसे प्याज कितनी डलेंगी, प्याज से कित क्या टेस्ट आएगा, और फिर आम ही हमें कब डालनी है, कच्चा आम। अब हम सीधा इसमें हल्दी डालते हैं, लाल मिर्ची डालते हैं और धनिया पाउडर डालते हैं और फिर नमक डाल देते हैं। मसाला हमारा ऐसे ही पकेगा और बिल्कुल पक जाएगा। बहुत सारे लोग कमेंट करेंगे हल्दी कच्ची रह जाएगी, बिल्कुल नहीं रहेगी कच्ची, बिल्कुल अच्छे से पक जाएगी। अब इसमें जाएगा पानी। पानी इसलिए जा रहा है क्योंकि ये कढ़ाई में बनती है सब्जी, कुकर में नहीं बनाते हम कभी भी, और कढ़ाई में इसको पकने में लगता है टाइम। तो जैसे जैसे ये पकेगी गाढ़ी होती जाएगी, तो नीचे ना लग जाए इस चक्कर में इसको इस तरीके से बनाते हैं। पानी डालना ज़रूरी है। ये देखो हमारी सब्जी है बनके तैयार। और इसमें फिर हमने कच्चा आम जब हमारी सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट सब्जी बन गई थी तब डाला था। और अब लास्ट में हमने इसमें डाल दिए चीनी, क्योंकि उस टाइम मैं वीडियो बनाना भूल गई थी। तो सिक्सटी सेवेंटी परसेंट सब्जी बन जाती है तब कच्चा आम डाल देना और फिर चीनी। और ये लो जी खट्टी मीठी सब्जी तैयार।